Hello friends, chess 2.0 में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे सबसे पावरफुल पीस की, जिसको रानी भी कहते हैं या वजीर भी कहते हैं, इंग्लिश में इसको क्वीन कहते हैं। आज हम इसके मूवमेंट के बारे में जानेंगे और ये पीस को कैप्चर कैसे करता है उसको भी जानेंगे। जैसा कि आपको सेंटर में दिख रहा है, हर प्लेयर के पास एक एक रानी होती है, ब्लैक के पास ब्लैक और वाइट के पास वाइट। तो जो इनकी स्टार्टिंग पोजीशन होती है वो इस तरीके से होती है, आमने सामने। जो इनकी फाइल होती है वो डी फाइल होती है इस तरीके से। इस डी फाइल में हमारी क्वीन प्लेस होती है। जो हमारी रानी होती है उसके पास ऊँट और हाथी दोनों की सुपर पावर होती है। मतलब जो हमारा ऊँट होता है वो तिरछा चल सकता है इस तरीके से, तो हमारी रानी भी तिरछा चल सकती है इस तरीके से चारों दिशाओं में कहीं भी। जो हमारा हाथी है वो सीधा चल सकता है, तो हमारी ये जो रानी है वो कहीं पे भी सीधा चल सकती है। यानी कि ये एक तरीके से दोनों जो हाथी और ऊँट है उनकी पावर्स को लेके हमारा एक वजीर बना हुआ है और ये जो रानी बना हुआ है। और ये जो होता है बहुत सारे एरिया को कवर करता है, इसलिए ये बहुत पावरफुल पीस है। अब हम बात करेंगे इसकी कैप्चरिंग की। अभी आप बोर्ड में देख सकते हैं जो हमारी क्वीन है वाइट वाली, वो सबसे सेंटर में है। तो अभी जो ये क्वीन है हमारे अपने ही पीस से, जो वाइट वाले पीस हैं उससे घिरी हुई है। तो जो हमारा जो ये क्वीन है, ये वाली जो रानी है, ये अब कहीं भी मूव नहीं कर सकती, ये अभी ट्रैप है और ये फंसी पड़ी हुई है। तो इसको मूव करने के लिए सबसे पहले हमारे इनमें जो आउटर जो पीस है हमारे ये वाइट वाले, इनको हटाना पड़ेगा, तभी ये मूव कर पाएगी। तो सपोज हमने घोड़ा को हटा दिया है तो ये घोड़ा हट गया है। तो अब ये क्या है कि जो इसका डायगोनल है ये खुल चुका है रानी का, तो ये इस वाली पीस को जो हमारा घोड़ा है उसको कैप्चर कर सकती है। तो कैप्चर करने के लिए वो उसकी पोजीशन में इस तरीके से जाएगा और जो घोड़ा है वो बोर्ड से गायब हो जाएगा, बोर्ड से बाहर हो जाएगा। तो अब क्या है कि जो नेक्स्ट मूव आएगी उसकी वाइट की, वो इन दोनों में से जो हमारे हाथी हैं इन दोनों में से किसी एक को कैप्चर कर सकता है at a time, one time, एक, एक समय में एक ही को कैप्चर कर सकता है। तो सपोज हमने इस वाले को कैप्चर किया। अब ये जो हमारा रानी है वो अपनी नेक्स्ट जो चाल आएगी, जो दूसरी चाल आएगी, उसमें इन दोनों को कैप्चर कर सकता है। तो सपोज हमने इसको कैप्चर किया रानी को, अब ये किसी को कैप्चर नहीं कर सकता क्योंकि अब इसके पास कोई भी, उसके एरिया में कोई भी पीस नहीं आ रहा है। तो इसको पीस को कैप्चर करने के लिए वो उसकी रेंज में जाएगा इस तरीके से यहाँ पे। तो अब ये इसको कैप्चर कर सकता है।
तो I hope इसकी कैप्चरिंग वाला पार्ट आपको समझ में आ गया होगा। अब हम बात करते हैं कि रानी से हम फ़ायदा कैसे उठाते हैं, मतलब हमारा पावरफुल पीस है तो किस तरीके से हम अपने बोर्ड पे उसका फ़ायदा उठाते हैं। तो जो रानी होती है वो दो तरफ अटैक कर सकती है एक साथ। तो जैसे कि इस केस में देखते हैं, जो हमारा राजा होता है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो हम क्या करते हैं, रानी को यहाँ पे पोजीशन, इस वाली पोजीशन पे ले जाएंगे ताकि जो ब्लैक वाले का राजा है उसको चेक पड़े और साथ ही साथ जो हमारा ये जो उसका ब्लैक वाले का जो हाथी है उसको वो कैप्चर कर सके। तो जैसे कि हम देख सकते हैं ये वो यहाँ पे मूव करके उसको जो हमारा ब्लैक वाला है उसको चेक देगा। तो जो ब्लैक का राजा है वो मूव करेगा कहीं पे भी सपोज, तो नेक्स्ट मूव में, अगली चाल में वो हाथी को कैप्चर करके गेम को जीत सकता है। I hope इतना आपको समझ में आ गया। आज के लिए इतना ही काफ़ी है। Thank you.